राजनीति में उतार चढ़ाव तो होते हैं, लेकिन किसका सितारा कब डूब जाए और डूबा हुआ सितारा कब ऊपर निकलकर आसमान पर फिर से चमकने लगे, पता नहीं चलता। आज कुलदीप Bishnoi की बात करेंगे, Adampur से विधायक हैं, लेकिन आज जिस बारे में बात करेंगे उसका Adampur से नाता नहीं है। नमस्कार, Ekmat Post में आपका स्वागत है। मैं हूं सर्वेश कुकरा। Nagar Parishad नगर पालिकाओं के चुनाव की घंटी बज चुकी है, लोग तैयारियां कर रहे हैं जिनको चुनाव लड़ना है। और इन दिनों कुलदीप Bishnoi की बात करें तो हिसार जिले में मोस्ट डिमांडेबल नेता एक बार फिर से हो गए हैं कुलदीप Bishnoi. हिसार जिले में जितनी भी जगहों पर Nagar Parishad नगर पालिका के चुनाव हो रहे हैं और जो चुनाव लड़ना चाहते हैं और ख़ास तौर पर Congress की Ticket लेकर लड़ना चाहते हैं, वो इन दिनों कुलदीप Bishnoi के यहाँ हाजिरी लगा रहे हैं, नमस्ते करने पहुँच रहे हैं और बाकायदा अपने कार्यकर्ताओं को साथ लेकर जा रहे हैं। और जाहिर सी बात है कुलदीप Bishnoi को भी ये माहौल सुहाना लग रहा होगा, मौसम भी सुहाना है और इसी के साथ में माहौल जब बदला है, लोग उनके पास पहुँच रहे हैं, तो फिर उन्हें अच्छा कैसे ना लगे। दरअसल नेताओं की खुराक ही जनता होती है और जनता जब उनके पास में आने लगती है और शिद्दत के साथ में आने लगती है, किसी उम्मीद के साथ में आने लगती है, तो नेताओं को भी लगता है कि उनका कद वाकई वो कद है जो होना चाहिए था और जिस कद को वो भूल रहे थे कुछ दिनों से। करीब करीब पौने दो साल हो चुके हैं हरियाणा में विधानसभा चुनाव को। Adampur से कुलदीप Bishnoi ने चुनाव जीता, लेकिन इसके बाद में ज़्यादा सुर्खियों में वो नहीं रहे। काफ़ी सारी वजहें थी, उन पर आज मैं नहीं जाऊंगा, लेकिन इन दिनों वो सुर्खियों में एक बार फिर से आ गए हैं। और ख़ास करके हांसी हलके के लोग और हांसी सिटी में Nagar Parishad का चुनाव लड़ने के इच्छुक लोग आज उनके घर के चक्कर काट रहे हैं, उनके दर्शनों के अभिलाषी हैं और उनकी दर्शनों की चाह में उनकी दीदार करने के लिए दिल्ली तक का चक्कर लगाने से भी गुरेज नहीं करते। बेशक टीकरी बॉर्डर पर किसानों का जाम है, उन्हें कितनी भी दिक्कत आए, लोग कुलदीप Bishnoi के फार्म हाउस पर पहुंच रहे हैं, उनसे मिल रहे हैं, फोटो खिंचवा रहे हैं, फेसबुक पर डाल रहे हैं। दरअसल उन्हें लगता है कि कुलदीप Bishnoi Ticket दिलवाने में उनकी मदद करेंगे। सीन क्या है, सीन को आप समझिए। Congress और BJP, हमने पहले ही बताया था कि इन चुनाव में जो Nagar Parishad नगर पालिका के चुनाव हैं, इसमें BJP और Congress के बीच में टक्कर रहेगी सीधी सीधी। हालांकि इनेलो ने भी कहा है कि चुनाव लड़ेंगे, आम आदमी पार्टी भी कह रही है कि चुनाव लड़ेंगे और इसमें कोई दो राय नहीं है कि काफ़ी सारे लोग निर्दलीय भी आएंगे। चुनाव में रोचकता बरकरार रहेगी, बनेगी और मैं तो कहता हूं कि बढ़ेगी। लेकिन बावजूद इसके BJP से ज़्यादा Congress के नेताओं के यहाँ पर चक्कर लगाए जा रहे हैं, चक्कर काटे जा रहे हैं, हाजिरी लगाई जा रही है, सिर्फ इसी उम्मीद में कि नेताजी उनके सिर पर हाथ रख दें, Ticket दिलाने में उनकी मदद करें और वो Congress के हाथ के सिंबल पर चुनाव लड़ना चाहते हैं। ये एक इस वक्त की बड़ी खबर है कि हांसी के पिछले दिनों चार नेता अलग-अलग वक्त में कुलदीप Bishnoi से मिलने पहुंचे हैं। एक के बाद एक चार नेता कुलदीप Bishnoi के यहाँ पहुंचे, तो वो क्यों पहुंचे इसी पर चर्चा करेंगे।
कुलदीप Bishnoi के अलावा Ticket फाइनल करने में Congress की प्रदेश अध्यक्ष कुमारी Selja का हाथ रहेगा, मेन रहेगा, मुख्य हाथ रहेगा। इसके अलावा जितने भी तमाम Neta हैं वो अपनी अपनी लिस्ट भेजेंगे। भूपेंद्र सिंह Hooda हरियाणा के Congress के कद्दावर Neta हैं, दो बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं, और Deepender सिंह Hooda उनकी टीम, इन लोगों को पूरी तरजीह दी जाएगी ऐसा माना जा रहा है। लेकिन फाइनल मोहर कुमारी Selja की लगेगी क्योंकि वो अध्यक्ष हैं Congress की। लेकिन अब ये आप ये कहेंगे कि इसमें कुलदीप Bishnoi कहाँ से आते हैं, तो मैं बताता हूँ वो कहाँ से आते हैं। आपको याद होगा 2019 में जिस वक्त विधानसभा चुनाव हुआ था तब कई लोगों की टिकटें कट गई थी। उसकी वजह जब जानी गई तो ये पता लगा क्योंकि कुलदीप Bishnoi ने अपनी पार्टी का विलय Congress में किया था, यानी कि हरियाणा जनहित Congress उनकी जो थी उसका विलय कर दिया गया था। इस लिहाज से Congress ने भी उनको ये आश्वासन दिया था, भरोसा दिया था कि उनकी इज्जत रखी जाएगी, उनको मान सम्मान पूरा दिया जाएगा। और उस वक्त कुलदीप Bishnoi की तरफ से एक मेल की गई थी Congress हाईकमान को, उनसे कहा गया था कि वो मर्जर हैं, उन्होंने पार्टी का मर्ज किया है, उनको तवज्जो जो मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिल रही और दी जाए। तो Congress ने भी इसको टिक किया था, उनको तीन सीटें कम से कम दे दी गई थी उनकी पसंद की, Adampur, नलवा और हांसी। हांसी में चूंकि Renuka Bishnoi विधायक रही थी, उनका दावा बनता था और ये उन्होंने क्लेम भी किया। और ये माना जाता है आज के दिन भी जो पिछले विधानसभा चुनाव में Congress के प्रत्याशी थे उन पर कुलदीप Bishnoi का पूरा हाथ था, उनको समर्थन था और उनकी सहमति से ही ये Ticket उनको मिली थी। और आज के दिन भी इसी भरोसे से, इसी ताल्लुक से इन कड़ियों को जोड़ते हुए लोग ये समझ रहे हैं कि कुलदीप Bishnoi जिसे चाहेंगे, जिसको चाहेंगे, उसको हांसी Nagar Parishad और बरवाला नगर पालिका की टिकटें दिलवा सकते हैं, ऐसा उनका मानना है। और कम से कम हांसी के लोगों को तो ऐसा ज़रूर लगता है कि कुलदीप Bishnoi के सहमति के बगैर Ticket नहीं मिल सकती है, क्योंकि चुनाव डायरेक्ट होगा चेयरमैन का, टक्कर ज़बरदस्त होने वाली है और BJP के साथ होने वाली है। और ये भी बता दूं कि BJP से ज़्यादा Congress के Ticket की डिमांड है और यही वजह है कि जिन लोगों को ऐसा लगता है कि वो चुनाव लड़ेंगे, उनको चुनाव लड़ना चाहिए और पार्टी अगर उनको Ticket देती है तो वो चुनावी मैदान में उतर सकते हैं। ये तमाम लोग कुलदीप Bishnoi के फार्म हाउस पर चक्कर काटते हैं। हिसार भी जब वो आते हैं तो उनकी हाजिरी लगाते हैं। उनको ऐसा लगता है कि कुलदीप Bishnoi अगर उनका नाम रेफ़र कर दें और उन पर जोर दे के कह दें तो शायद कुमारी Selja उनके नाम पर मोहर लगा दें। क्या ऐसा होगा, ये अलग बात है। आप अपने कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं, क्या वाकई कुलदीप Bishnoi के दिन फिर से फिरने वाले हैं? उनकी कहने से, उनकी सहमति से या उनके आशीर्वाद से Nagar Parishad, नगर पालिकाओं की टिकटें बांटी जा सकती हैं, मिल सकती हैं, या फिर क्राइटेरिया कुछ और रहेगा, या फिर जिताऊ कैंडिडेट्स पे भरोसा किया जाएगा? Congress ये देखेगी कि वाकई ये जो उम्मीदवार है जिसको वो Ticket देने जा रहे हैं वो सीट निकाल भी सकता है या फिर नहीं। क्या इस बात पे ध्यान दिया जाएगा या फिर सिर्फ और सिर्फ नेताओं के रिकमेंडेशन पर Congress की Ticket मिलेगी? नंबर एक सवाल मेरा आपसे ये है। और दूसरी बात यह है कि क्या कुलदीप Bishnoi का वाकई इन चुनाव में कद बढ़ने वाला है? आप क्या सोचते हैं?
ये नीचे करें आवाज़ एक बार। आपको क्या लगता है कि कुलदीप Bishnoi के दिन फिर से आएंगे? लोगों ने उन्हें भुला दिया था एक तरीके से, वो उनको याद कर रहे हैं। सवाल ये भी है कि भूपेंद्र सिंह Hooda का इन चुनाव में क्या योगदान रहेगा, और उसके अलावा किरण चौधरी भी हैं, Randeep Surjewala भी हैं, उनके तमाम लोगों के अपने अपने समर्थक हैं, अपने गुट के लोग हैं। क्या ये लोग अपने अपने समर्थकों की, अपने कार्यकर्ताओं की इन चुनाव में मदद करेंगे Ticket दिलाने के लिए? आपको क्या लगता है कुलदीप Bishnoi की पसंद हांसी में, हांसी Nagar Parishad चुनाव के लिए चेयरमैन की सीट के लिए कौन हो सकते हैं, कौन उनकी पसंद हो सकते हैं, ये भी आप मुझे कमेंट करके बताएं। और एक लास्ट का सवाल ये भी है, क्या बगैर सूटकेस के चुनाव जीता जा सकता है, या जिनके पास में पैसा नहीं है चुनाव में खर्च करने के लिए, क्या वो चुनाव जीत सकते हैं? और जीत सकते हैं तो उसके लिए क्या कंडीशंस होनी चाहिए? क्या वो ज़मीन से जुड़ा हुआ Neta होना चाहिए या वो ड्राइंग रूम की राजनीति करने में माहिर होना चाहिए? आपको क्या लगता है कि किस व्यक्ति को Ticket में तवज्जो मिलनी चाहिए और किस Neta को आप ज़मीन से जुड़ा हुआ मानते हैं, ये भी आप मुझे बताएं। और कुलदीप Bishnoi की इन दिनों जब भीड़ हो रही है उस पर आपकी टिप्पणी क्या है? क्या कुलदीप Bishnoi का ग्राफ फिर से बढ़ेगा? Renuka Bishnoi हांसी की एक बार एमएलए रह चुकी हैं, ये और बात है कि उनके एमएलए रहते हुए, उनके विधायक रहते हुए हांसी की दुर्दशा बद से बदतर हो गई थी, हुई थी। इसी से जुड़ा हुआ सवाल लास्ट में आपसे ये है कि क्या उस दुर्दशा को, क्या उस अवस्था को, बर्बर हालत को लोगों ने भुला दिया है या लोग भुला देंगे, ये भी आप मुझे बताएं। और अगले विधानसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर क्या हांसी Nagar Parishad चुनाव में कुलदीप Bishnoi का इंटरफियर रहेगा, इंटरफेरेंस वो करेंगे, उनकी महत्वाकांक्षाएं क्या हो सकती हैं, इस पे भी अपनी आप राय बेबाकी से रखें। और आप देखते रहे Ekmat Post. नमस्कार।